रविवार को rewa जिले के sohagi थाना अंतर्गत पहाड़ का घाट उतरते समय एक truck की स्टीयरिंग फेल हो गई। इस हादसे में आगे आगे जा रहे वाहन से उक्त truck भिड़ गया। जोर का झटका लगते ही दोनों वाहनों के पहिए थम गए, लेकिन truck का चालक बुरी तरह से फंस गया। दुर्घटना के बाद राहगीरों ने तुरंत sohagi पुलिस को सूचना दी। जानकारी के बाद पहुंची पुलिस ने कटर से बॉडी को काटकर truck चालक को सुरक्षित निकाला है। हालांकि चपेट में आने से truck चालक के शरीर में कई जगह चोटें आई है। ऐसे में तुरंत डायल सौ की मदद से सिविल अस्पताल त्योंथर में भर्ती कराया है, जहां गंभीर रूप से घायल चालक को चिकित्सकों ने उपचार शुरू कर दिया है। sohagi थाना प्रभारी उप निरीक्षक अभिषेक पटेल ने बताया कि रविवार की दोपहर करीब एक बजे नेशनल हाईवे थर्टी में दो truck आगे पीछे मनगवा की ओर से चलकर sohagi घाट उतर रहे थे। इसी बीच पीछे वाले truck की स्टीयरिंग फेल हो गई, जिससे चालक राजीव यादव पुत्र रामकरण यादव निवासी नई गढ़ी सामने वाले truck से पीछे से भिड़ गया। दुर्घटना के बाद हाईवे में अफरा तफरी मच गई। कुछ देर बाद राहगीर व अन्य ट्रकों के चालकों ने sohagi पुलिस को अवगत कराया। हादसे के बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने लोकल मैकेनिकों की मदद से truck की बॉडी को काटा। इसके बाद truck चालक को कई लोगों ने पकड़कर बाहर निकाला। कहा जाता है truck चालक का पैर फ्रैक्चर हो गया, जिसे त्योंथर अस्पताल उपचार के लिए भेजा गया। पुलिस की माने तो sohagi घाट में जिस तरह स्टीयरिंग फेल होने से truck हादसा हुआ है, उससे कयास लगाए जा रहे हैं कि अगर truck सामने वाले वाहन से नहीं भिड़ता तो खाई में गिर जाता, तब चालक और खलासी की जान जानी तय थी। गनीमत थी कि भिड़ने के बाद रुक गया था।